कि उफ क्या दिन था अज का बहतरीन दिन था निफ्टी फिफ्टी अपना 25,000 मार्क क्रोस करके 25,000 पर एंड किया है और हाइस गया था 25,130 जो के एक अच्छा सब रेजिस्टेंस लेवल था निफ्टी का तो उसको ब्रीच करके 25,000 क्रोस करके एट लिस्ट उपर गया है दाट पेट का रेट काट होने वाला है नेक्स्ट वीक उसको लेगे काफी अप्टिमिजन है अभी मार्केट में और दूसरा है आई-टी स्टॉक्स बहुत भागया है भाई आई-टी का इंडेक्स इस एराउंड 1.7 परसेंट अब बाई टुड़े और इसका मेन कारान है मुचल आई-टी का काफी अच्छा बताया है इसलिए मेजरली आई-टी और फार्मा स्टॉक्स वासा मेजर गेनर तो मेरे पोर्ट्फोलियों का देख लेता है थोड़ा तो आज बहतरीन दिन था मेरे पोर्ट्फोलियों का बहुत दिन बात देख रहा हूं कि 1,000 प्लस रिटर्स लेकिन आज तो देख से 2,000 प्लस कर चुका है तो कल ही मैं रिपोर्ट किया दा कि ग्रहन लग चुआ है मेरे पोर्ट्फोलियों में स्टॉक्स का लेकिन आज भी देखे 2.13 परसें राइस वा है जो के बहतरीन चीज है तोटल रिटर्स है 31,000 46% का अभी रिकवर हो चुका ह पैसा और 98,553 का टोटल है आई रिड़ा 4.60 परसें बहतरीन है जो में तो फिट से आज राइस हुआ है 1.71 परसें 0.84 0.80 डिवीज लाव आज जासे मैंने बता है कि फार्मा सेक्टर वास वेरी हाई तो तो सन फार्मा उतना नहीं राइस हुआ है 0.8 बेकिन डिवीज सेंसा टेक्नलोजी एगें 3.68 परसें वेरी गुट स्टॉक वरून बेवरेज 0.38 परसेंट पे एंड हुआ है 1500 का 20 का अभी करेंट डिल चल रहा है इसी गा 0.36 0.23 0.56 0.04 नेगटिव है IDFC का जीवांगा 0.21 परसेंट अभी टेलिग्रम चैनल में चलता है गाईस मेरा ओफि क्षाइब चैनल ब्लत क्षाइब मेरेज चैनल फंस और फंस एंड अग्या इस अपर मोगों फेसा तो देखिए अपलो को इन्वेस खरेंगा है मार्केट में थोड़ा बहुत करेक्शन जब भी देख रहा है तो फ्राइड का का अच्छा करेक्शन था मन्डे को भी थोड़ा बहुत for mid and small cap, तो कुछ-कुछ पैसा हमेशा लगाना चाहिए, आपके पास अगर corpus रखा हुआ है, आपके पास opportunity fund बना के रखे हुए हो, तो at least, मैं बोलूँगा के 2-5% every correction में डालते जाओ, नहीं तो, पूरा correction के लिए वेट करोगे, तो आप वेट ही करते जाओ, ऐसे नहीं है कि पूरा correction 15-20% जब गिरेगा तब मैं पैसे लगाओंगा, ऐसे करके वेट करने से कोई फायदा नहीं है, आपका opportunity cost है, वो निकल का 1%, 2%, 3%, 4%, 5%, जितना भी possible है आपके लिए, उतना थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाओ, तो, the main thing is, being investing, invested in the market, ठीक है, अफेस बोल रहा है कि मैं ब्लूस्टार से full exit कर लिया हूं, वो चैनल ब्रेक करके, थ्री मंस से कुछ रिटर्न नहीं दे रहा है, तो हाँ, रिटर्न यू, which are the five small cases for long term, तो यह categorical question है काफी, तो मेरा एक नजरिया हो सकता है, किसी और को एक नजरिया हो सकता है, तो मेरे ख्याल से तो undoubtedly the top is super multiplier, super multiplier से better कुछ भी नहीं है, अगर आपका subscription fees, आप अगर effort कर पाएंगे, तो super multiplier is the best for me, और उसके बाद है, adjustment बताया था, H2 well builders, अच्छा है, green energy, SAP green energy, Alistar AI microcap alpha is giving good returns, but keep in mind that it is very volatile, this is not for everyone, तो जो लोग भी थोरा सा risk पसंद नहीं करता है, risk लेना नहीं चाहता है, तो keep away from microcap stocks, GI midcap is again very good, alpha blend भी अच्छा performance कर रहा है, alpha prime अच्छा कर रहा है, तो काफी CWA का काफी small cases है, MAE का small cases है, Omni का small cases है, बहुत सारे small cases है, आपके खुद के हिसाब से, आपके requirement के हिसाब से, आपको चूज करना है, fan club बोल रहा है, Alistar AI microcap alpha ने आज 2% return दिया है, हां, तो Alistar AI microcap alpha एवरी पिरियेड में top list में आ रहा है, के top 5 में आ रहा है, लेकिन last 2 दिन से negative गया था, तो यह ऐसा है small case है, जब negative जाता है, तो काफी negative जाता है, और जब उठता है, तो अच्छा का से return देता है, जैसे आज भी 1.7 प्लस percentage का return दिया है, शायद मैं दिखाऊंगा बाद में, सुरज ठीकू बोल रहा है के LSTR याई microcap alpha है, very good quality stocks except one, तो आप शायद लिये होगे इसको, तो हाँ, इसका जो quality stocks भी है, इनका stock picking अच्छा है, और एक ही बात है क्योंके microcap stocks काफी गिरेगा, तो उसी बात को लेके थोड़ा दिक्कत है कि जो भी यह लेना चाहते है, याई microcap stocks तो ध्यान में रखना के काफी गिर्ड सकता है, तो डर के निकलना नहीं है, अगर आप अपने portfolio में risk लेना नहीं चाहता है, तो keep away from microcap stocks, स्मार्ट वैलूस वाले infrastructure का डिवैलेंस किया, टुड़े, लास्ट मन्थ भी किया, रिवैलेंस पता ने, डिफेंस का क्यों नहीं कर रहा है, मैं भी वही 5 stocks में लगाने का सोच रहा है, उसका मकसद यही है, तो I God knows भाई, मैं इमेल भी किया था इन लोगों के डिफेंस वाल मेरा ख्याल से अभी उच रहने का फाइदा नहीं है, यहां पर डिफेंस में, at least मैं तो और कंटिन्यू नहीं करने वाला हूं स्मार्ट वैलूस का, तो when the subscription ends after couple of months or three months, I'll probably end it. I want to take trends trilogy, but PE ratio देखके back-off कर दिया, हाँ भाई मतलो, अभी PE ratio थोड़ा सा कम होने दो, let them rebalance for a couple of more times, let the PE ratio be down, उसके बाद सोचना है, इतना PE ratio, इतना high value stocks लेना का फाइदा नहीं है, आप एक तो subscription fees दे रहो इन लोगों, उपर से अगार इतना जाधा अगर PE ratio हुआ तो काफी risk ह हो जाता है, risk to reward ratio आपका बहुत जाधा हो जाएगा, इनवेस्ट करने का सोच दो, PE ratio अगरा देखो, try to buy some stocks which are not very high in PE ratios, शमीम बोल रहा है क्योंकि green energy, green energy rebalance में जो stock एड किया है, वो सब अच्छा performance कर रहा है, अभी, green energy ऐसा small case है, जो के long term performer है, तो लगाता है तीन साल से सारे यह अच्छा performance कर रहा है, तो यह consistent performer है, ऐसा नहीं है कि एक period में बहुत अच्छा returns दे दिया है, और नेक्स्ट पाच्छा महिना एकदम returns नहीं दे रहा है, आइस्ता आइस्ता करके यह अच्छा returns दे रहा है, for every period, every, it's performing consistently, basically, तो rebalance के बाद और भी ज्यादा performance आच्छा हुआ इसका, तो that's a good thing, देवाशिस पॉल रहा है, available coupon for Alistar Microcap Alpha, यह लोग reply ही नहीं करता है, कोई भी email का है, तो coupon code क्या मिलेगा, और coupon codes guys अभी तो नहीं मिल रहा है, मैं इतना जानता हो कि stock exchange वाले promotion for small cases में काफी restriction डाल दिया है, तो coupon code वगदा maximum small cases में अभी available नहीं है, जो के पहले एक साल पहले हर एक maximum small case में available था, इवेन ओमनी वाले भी देते थे पहले, लेकिन अभी maximum small case कोड़ अवेलेबल नहीं है, अभी maximum small case कोड़ अवेलेबल नहीं है, दोनों का ही 15,000 per 6 months है, मतलब 30,000 per year है, यह काफी बड़ा amount है as subscription fees, अगर आपका amount, तो इसका main हिसाब है कि आपका जो subscription fees है, that should not be 2% more than your corpus, तो corpus, उस हिसाब से calculate करेंगे, तो आपका corpus 12 to 13 lakhs corpus चाहिए, minimum, तो इनका subscription fees, 30,000 per year है, उसको justify करने के लिए, तो यह देखके ही, आप लोग invest कीजिए, या इस्टार AI microcap या फिर सुपर मली प्लाइस में, अगर आप को सस्ते में कहीं से मिल रहा है, that is fine for you, तो आप कम corpus में भी जा सकता है, कोई भी आगा sharing में ले रहे हो, लेकिन अगर खुद खड़ीद रहे हो, with the 30,000 subscription fees, तो धियार में रखना के 12 to 13 lakhs के minimum, वो चाहिए आपका corpus, अभी चलते हैं, आज के small case watch list में, तो नया small case add किया हूँ है, right momentum in the watch list, based on a user comment, तो आज का maximum small cases positive है, 95% positive में end किया है, तो right momentum 0.84% और जो भी positive में end किया है, maximum 1% से ज्यादा ही end किया है, positive में, BM focus small case, BM भाइसन महेश्वरी जी का small case, small case भी 1.13% end किया है, फार्मा से लिए जैसे मैं बताया, starting of the video में, फार्मा सेक्टर आज भी बहतर ही परफॉंक किया है, तो 2% इसका भी rise हुआ है, craving alpha pharma 1.37, तो दोनों का ही, ये दोनों का ही, फार्मा जो small case है, काफी अच्छा performance कर रह हुआ हुआ, intrinsic value of code for 1.11, L star my AI small cap alpha, it has performed very good, 1.89%, close to 2%, L star का दोनों small case से बहतर ही परफॉंक कर रहा है, तो अगास्ट 27 में वाच्छिन पे लगा था, holiday 2.88% positive returns दे चुगा, ये अभी तक, railways defense, यही पार देखिए, इसका comparison के जी, इसका भी करीबान 17,700 रुपीज इसका 6 months का है, इसका subscription fees, वही पर आहालत देखिए, इसका, 4% negative में है, trend strategy हलका से positive गया है, super won't has ended in good numbers today, 1.06, alpha moment time कल भी अच्छा किया था, 1% से जाधा rise हुआ था, आज भी 0.69, MA value basket, पता नहीं क्या हुआ इसको लगा था, दो दिन से positive जाने के बाद काल भी, मंदी के बजार में positive end किया था, 1% से जाधा, लेकिन आज भी देखिए, आज इतना सभी stocks positive है, आज यह negative main किया है, तो हो सकता है, हमेशा, every stock cannot perform every time, L-Storm AI microcap alpha, 1.62%, very good increase, since last couple of days से शफर कर रहाता है, आज भी काफी recover किया है, 1.62%, right titan being a large cap small case, again 1.35% rise हुआ है, Qandest India only 1.22%, bullish India, bullish का हर एक small के साथ, अच्छा performance है, 1.51%, circuit breakers उतना खास नहीं किया है, GI next 50 negative कैसे चला गया, God knows why, GI small cap has performed good, because small cap index totally was very good today, 1.52%, right india manufacturing 1.09%, 2.17%, CW infra behterine है, यार, अच्छा क्या है, to CW, कारिबन, one of the top performance of the day, not the top, but one of the top, Quiver is 1.44%, very good, defense का आज, एक टाइम पे काफी अच्छा performance दिख रहा था, मेरे खुद के पोर्फोलियों का भी 1% से 1.5% उठ गया था, एक टाइम पे, दिन के end होते होते, percentage maintain नहीं कर पाया, तो profit booking हुआ है, जीतना भी थोड़ा सा भी उठता है, तो profit booking हो जाता है, ऐसा ही हाल हो रहा है, 0.54% इसका defense का है, innovating growth leaders, में में कन्वेइन बाद के दो-ती दिन बाद देख रहा हूं, momentum trend masters काफी अच्छा है, 1.50, एसा green energy, again very very good, 2.13%, जो green energy में कोई भी लगाना चाहता है, तो एसा green energy भी consider कर सकता, ऐसा नहीं है के normal green energy ही अच्छा है, this is also performing very very well, अच्छा, विन्योग इंडिया value बहुत दिन बाद देख रहा हूं होंगे positive end किया, 1.35, 1.53, CWF fantastic 50, 1.23, 1.16, smart values 0.92, GVSR negative गया है, यह वाला देख रहा है, काफी अच्छा performance कर रहा था एक टैम पर लेकिन दीन end हो देख रहा है, 0.77%, पर end हुआ है, Supernova हाला कि बहुत ज़्यादा PE ratio है, अच्छा performance किया, 1.86, चाहा नीचे चलते है, 1.52 है इसका, और कौन साच्छा परफन किया, 1.05, Omni future, value इसको क्या हुआ है पता नहीं, लगातार नेगटिव जा रहा है, आज के दिन में इतना बहतरीन दिन था आज का, फिर भी देखिए, ऐसा वैसा नेगटिव नहीं है, 1.71%, यह बहुत ज़्यादा नेगटिव जा रहा है, क्या हो गया, इसको बता नहीं, जो भी stocks लिये हुए है, एक दम नीचे ही जा रहा है, बस profit booking हो रहा है, वो सा stocks में, पता नहीं, शाहिद भर-भर के PSU भी रखे होंगे, यहां पर, I don't know, but value, value small case में PSU होना तो नहीं चाहिए, कि undervalued companies रहता है, पता नहीं, किसी के पास अगर है value deals तो बताओ, confirm करो थोड़ा, इसका क्या चकर है, क्यों नीचे आ रहा है, चाह, नीचे आता है, Qantas difference 0.89%, comparatively to smart values and CWA, अच्छा किया है Qantas ने, अच्छा, आज का top performance of the day है, guys, high momentum, high growth stocks, त इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं, बहुत ही, तो जो कोई भी ले रहे हो, इसको तो ध्यान में रखना कि आपका corpus थोड़ा बहुत जादा चाहिए, थोड़ा नहीं, बहुत जादा चाहिए, इसको justify करने के लिए, just like super multiplers and दूसरा कॉन सा था, AI, Alistair AI, Microcap Alpha, तो basically इसक percent of your corpus should not be greater than the subscription fees in loka, stocks and weights के तरफ चल, 13 stocks is very good, ETF भी रखा हुआ है, एक debt में लगा हुआ है, तो need basis में चलता है, इनका rebalancing, September 9 में हुआ था, August 26, July, तो महीने में एक बार करता है, तो नहीं, मार्च 2023 से तो डेर साल हुआ है, तो बहुत सारा rebalancing करता है, ये लोग यार, देर सा में 67, 8, 9, 70, 70 rebalancing in 1.5 years is too much, और हर एक में कुछ कुछ कर रहा है, ऐसा नहीं कर रहा है, ये तो अच्छा नहीं लगा मुझे, बहुत जाधा rebalancing है, यार, मेरे पास खुद के पास stock star है, stock star का भी बहुत जाधा rebalancing होता है, लेकि stock star का positive क्या है, वो return छपर फार बना कर देता है, इसका भी अच्छा है, 119%, लेकिन क्या पता है, ये depend करता है, किसी-किसी का rebalancing में कोई दिक्कत नहीं रहता है, किसी-किसी का rebalancing में दिक्कत रहता है, तो देख लीजे आप लोगों क्या करना है, returns तो अच्छा है, ऐसा नहीं क्राब है, लेकिन ऐसा returns आपको दूसरे small case तो यहां पर रिबालेंसिंग उतना फ्रिक्वेंट लिए नहीं होता है लाज कैप में 5% तो कहा ही नहीं डेट और लाज केप को हटा दीजे 10% मिलाकर है इसका और 20 आप स्मॉल कैप में 70 तो मेंली स्मॉल कैप स्मॉल कैसी है यह रेशियो कंपेट विए स्मॉल कैप थोरा सा तो आज के दिन में थोरा सा राइस होगा तो आज 2% 5% के उपर गया है तो करीबन 100-1001 पे पहुंच जाया होगा 6 months का 51% that is fine one year का 60% it's a good small case but subscription fees is high और इसका भी rebalancing frequency भी हाई है तो उसको ध्यान में रखके ट्राइ किजिए आफ लोग क्या करना है अचा लेट्स गेट बैक टॉरा वाच लिस्ट यहां पर एस तो जैसे मैंने कहा है एवरी स्टॉक कैनाट परफॉर्म एवरी टाइम ओमनी बुले ट्रेंट भाई साब 2.66% बहुत दिन बात देख रहा हूं कि अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है यह पुडाना स्मॉल केसे जो है ना सुपर मल्लिप्लाइस ओमनी बुले ट्रेंट तो सुपर मल्लिप्लाइस यह अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है तो इट फिल्स गुड़ ट्रेंट अमनी का स्मॉल केसे भी रिटन बैक कर रहा है अभी अच्छा किया है अच्छा किया लिश्टर वेंचर केटल उतना जाधा नहीं हो सिवन पन नाइन उस्ट्राइट स्मॉल का 1.62 अल्फा ब्लेंट भाई सभी यह सेगंड परफॉर्म अधा देया है 2.85 परसेंट यार कितना बैतर निंग परफॉर्मेंस कर रहा है लगाता तो यह हिस्टोरिकल रिटर्न्स इसका अच्छा नहीं है रिसेंटल अच्छा कर आया यहां पर देख़िये आपको क्यों दिखा रहा हूं फेब्रोरी में लगा था वासिचिंप बस 31 % इसका फेब्रोरी पर लगा था 2747 सब्सेंट उपर देखिए मार्च मैं लगा यह 45 परसें तो एस्टू का देखिए 70 परसेंट में लगा था हाई मोमेंटम मार्च में लगा था 46 परसेंट डिफेंस चोड़ी तो देख सकता है कि रिसेंटली का मतलब ऐसा नहीं है कि कंसिस्टेंट अच्छा परफॉर्मेंस करता है यह रिसेंटली एक दो हफ्ते दो तीन हफ्ते से यह परफॉर्मेंस अच्छा करना स्टार्ट किया है वस्ट वैल्यू माइग्रेशन 1.29 परसेंट ठीक ठाक है हाई कॉली राइप 1.20 स्टॉक्स्टर का अभी एक रिबैलेंसिंग आएगा आज रात को शायद हाई जान्सेज है क्योंकि जब भी यह लोग का कुछ प्रॉफित दिखता है यह लोग प्रॉफित बुक करवा देता है तो हाई चांसेज आर बाट स्टॉक्स्टर विल बी अंडर गोईंग रिव रिबैलेंसिंग तुमोरो ओमनी स्मॉल का 1.45 यह लोग भी चोटे स्मॉल चोटे कॉर्पस में लेके आते हैं और जिन लोग का थोड़ा सा एट-लिस लेने का शमता है वाई दोंट यू गो फोर दिस नेके ट्रेयार वाई पे सब्सक्रिशन फीज इसका देखिए से मेंदे पर लगाता यह अवर्स अःवनि इसका भी शमॉल कप यह त्रेयां समॉल कप लूग कर सकता है यह भी स्मॉल कप स्टोक सकता है बिफ्रेंच लूग के डबल डिटरन दिया हुआ है प्रिबालेंसिंग उतना खास नहीं है कोडरली बेलेंसिंग होता है सब स्टॉक्स फ्री यह कंड़ने का जरुवत नहीं है कोई कोई इस टेंशन नहीं अपलोगा वाइड वाइट यूओ फर दिस नेकट रिडर इफ यूपास इज लोग एड यूव वांट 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 व अब चलते हैं अपने पोर्फोलियों में तो पोर्फोलियों का हाल ठीक ठाक लग रहा है स्मार्ट वालोगा दिन के एंड वहां एक टाइम पर वांट फाइब कर गया था तो तब तो वेरे अल टुटल प्रॉफिट बहुत ही जाधा हो गया था लेकिन दिन को एंड होते हो काफी इंप्रूव्मेंट हुआ है एक टाइम पर माइनस फोर पांट सम्तिंग पर अभी रिकवर होके 2.90 पर आया हुआ है इंडिविजुली दिखाए तो 1,30,000 है अभी सुपर मॉल्लिप्लियर्स का तो अच्छा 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 रिटरंस मिल रहा है अभी स और टोटल का देखिए फाइनली एगे इंदर पॉर्टफोली इस पॉज़िव तो जब भी पॉर्टफोलियो पॉज़िव जाता है नेक्स दिनी देखता हूं कि कुछ मार्केट में ऐसा कुछ न्यूज़ आता है कि मार्केट नीच आ जाता है तो होफुली कल का मार्केट पॉज़िव है तो कुछ एटलिस पॉज़िव रिटरंस दीखे मुझे एटलिस तो जब से लगा हूं मैं बस नेगेटिव पॉज़िव नेगेटिव पॉज़िव ऐसा ही किया जा रहा है तो वन डे का रिटरंस वान पॉट जीरो परसेंट ऊपर गया ताट इस वेरी गू तो स्माल का 50 1.02 मिट का 51.43 स्माल का 1.5 मिट का 0.53 बैंतरी इन परफॉर्मेंस किया है आज के दिन में यहां पर देखिये फार्मा वन प्न प्न परसेंट इसवां निफ्टी इटी 1.73 परसेंट आइस वेरी वेरी गूड और एफंसीघी 0.18 परसेंट निफ्टी प्राइब प्रॉटल प्रॉफित तो यह वाला नहीं है तो यह वाला नहीं है तो प्रॉट्फोलिय के तरफ चलता है तो देखिए टुडे का तो जाधा नहीं किया है तो जब भी नेगटिव रहता है तो मैक्सिमम यह पर एवरी स्टॉक स्टार इंडस्टी एक्सेप्ट वन और प्रॉजिटिव का बात करो तो यहां पर भी देखिए प्रॉट्फोलियों तो कंक्लूट करो तो आज कर दिन काफी अच्छा था बेस्ट ऑन दो ऑप्टिमिजन ओफ रेट कर्ट तो डेट कर्स नेक्स वीक को आएगा तो डेट कर्ट तक एट लिस्ट मार्केट में व्लड़ दिखेगा यह तो ऑब्यस है मार्केट ऐसे शांत ब प्रेश ट्रिगर के ऑप्टिमिजम में मार्केट ऊपर जा रहा है नीच या रहे एक दिन ऊपर जाता है तो नेक जिन देखिए कि प्रॉफिट बॉकिंग के चक्र में नीच आ जाएगा तो लेट सी क्या होता है वीडियो पसंद रहे तो गाईज लाइक और परहे प्रॉफिपका भी करें प्रेश घा?